तो अलो गाइज के सब सभी लोग, welcome back to my channel तो गाइज, आज हम unbox करने वाले हैं यह वाला बेवलेड, fake plastic gen का बेवलेड है तो मैंने वो monster बेवलेड और के लिए जिसमें बड़ा disk होता है लेकिन यह गलत डेलिवर हो चुका है तो कोई नहीं इसका unboxing करते थे तो गाइज वीडियो को देखो और सब्सक्राइब कर चैनल को लास्ट तक देखो वीडियो को और शेर कर अपने दोस्तों के साथ और पिल्लेट कमेड़ को थोड़ा और आगया बढ़ा दो बिना किसी दरी के लेट्स टार्ट दप वीडियो तो गाइज अन्बॉक्स करना है तो जादा कुछ है नहीं बस इसको इधर से थोड़ा खोल के निकाल लेंगे हमारा जो भी है बेवलेड और लांचर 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 सब निकाल लेते हैं इसब निकल गया बस लॉंचर निकल सब भ्रास्टिक यह प्लसटीक जण मेयूर को बताना प्लस्टिक इस प्लास्टिक जन का ड्रसील टाइप लग रहा है और इसके साथ लॉंचर का एक हैंडल और हमको मिलता है कि रिपकॉर्ड प्लास्टिक जन के रिपकॉर्ड आप देख सकते हूं काफी ज्यादा लंबे होते हैं और बस यही सब कुछ है इसमें तो ज्यादा कुछ ने करते हैं फटा फटा एक पास पिन करके देख लेते हैं इसे अब देख सकते हैं मेरे लिए थोड़ा सर्प्राइजिंग है क्योंकि मुझे नहीं पता था कि इसमें लाइट भी जलता है तो इस थोड़े टाइम के लिए ही सही लेकिन लाइट जल रहा है एक रेड़ वाला लाइट एक बार फिर से मैं आपको लाइट करके दिखाता हूं 3 2 1 लेट और गाइज अब देख सकते यहां लाइट जल रहा है थोड़ा बहुत रेड़ कलर का लाइट है तो गाइज अभी एक बार इससे हम अंधिरे में बैटल करके देखते हैं बेवलेट्स के साथ तो हम एक बार एक्स के लिए इससे करके देखते हैं अंधिरे में कैसा दीख रहा है बैटल में 3,2,1, let it rip, 3,2,1, let it rip अब देख सकते हैं अंधिरे में लाइट जाता है और गाइज यह किया हुआ और हार गया तो अभी गाइज रून के लाइट्स ओन कहते हैं और देखते हैं गाइज सब्सक्राइजन से करें देख लेते हैं बैटल 3,2,1, let it rip, 3,2,1, let it rip और देखते हैं जिस क्या पर पता है स्ट्राइजन के सामने और फेक के मारा है और हरा दिया है स्ट्राइजन ने और गाइज यह भी लगता है लगवक बर्ट हो ही गया था और अभी इसको हम फिर से असेम्बल कर देते हैं और एक बार हम एकस के लिए से करके देख लेंगे अंधरे में तो कुछ दिखा नहीं गाइज अभी पहले एकस के लिए इसको लांच कर देते है त्री तू वान और अभी इससे लांच करते हैं और गाइज देखते क्या करते हैं और गाइज और गाइज शौकिंग बात तो यह है यह तूट गया है लगता है मुझे थोड़ा लगा है कि यह तूट गया है इदर से और गाइज यह देखो इदर से तूट गया है और शौकिंग बात यह हरा दिया है एकस के लिए इसको काफी अच्छा टक कर गवा और गाइज यह जो रिपकॉर्ड लॉंचर है काफी कमाल का रिपकॉर्ड लॉंचर ह मैं कहारा था सथ्ता फ् fall डिका धि जो भी हो आप एक बार इसका लॉंच का स्पीड देखो हम aries आवाज सुन पार होना काफी तेजी से ॉच कर रहा है बेलेट को काफी तेजी से लाँच कर रहा है मेरे पास जो यह मेटल जैन का हमारे पास पीजस है इसको एक बार मैं आपको लाँच करके दिखा दा हूँ 321 यह थोड़ा मिस लॉंच हो गया है क्योंकि इसका लॉंच है नहीं है ना फिर भी इससे लॉंच हो जाता है मैंने दिखा है तो एक बार लॉंच कहते है 321 एंड गाइज अब देख सकतो आवाज देखो गाइज इतने ताकत वर मतलब इतने स्पीड में यह लॉंच हुआ है पेवलेड मैं आपको बता नहीं सकता काफी स्पीड में लॉंच हुआ है और एक बार वाल्स प्राइजन को मैं लॉंच कर गएता है और देखो गाइज मैंने कितनी फिर बाद वाल्स प्राइजन को लॉंच किया फिर भी देख सकते हो इसके यह लॉंचर का स्पीड की वज़े से पेशस को एक्स्ट्रा थोड़ा बूस्ट मिला है और यह हरा रहा है देख सकते हो तो गाइज अभी यह वाला बैटल थोड़ा ओफ टॉपिक हो जा रहा है तो कोई बात नहीं अब देख से तो फ्रीव जी दिया है आज का हमने वीडियो किया अन्बॉक्सिंग इस बेविलेट के बारे में तो थोड़ा ओफ टॉपिक हो गया है तो कोई बात नहीं तो वाइज आभी जादा कुछ दिखाने को नहीं है यही है बेविलेट और लॉंचर बहुती बढ़िया है काफी स्पीड में लॉंच करता है और बेविलेट काफी हलका फुल का है तो उतना जादा पारफुल नही प्लास्टिक जैन का है सबस्क्राइब कर दो लाइक कर दो और मिलता है लेने वीडियो में तब तक लिए स्टेश एप एन हैपी ब्लेडिंग